लोग और संबंध। परिवार परिवार। दोनों हाथों की आकृति इस तरह, हाथों को मिलाकर अंदर से बाहर की ओर। ऐसा क्यों? जैसे परिवार में मम्मी, पापा, बेटा, बेटी, दादा, दादी सब एक साथ मिलकर रहते हैं, ठीक उसी तरह। उदाहरण के तौर पर आपके परिवार में कितने सदस्य हैं? मेरे परिवार में छह सदस्य हैं। परिवार।
दादाजी दादाजी। पहले लड़के का साइन और फिर बूढ़े का साइन, दोनों मिलकर बना दादाजी। उदाहरण के तौर पर दादाजी दादी जी के साथ बाहर गए हैं। दादाजी।
दादी जी दादी जी। लड़की का संकेत, फिर बूढ़े का संकेत, दोनों संकेत मिलकर दादी जी का संकेत बनाते हैं। उदाहरण, दादी मेरे साथ हैं। दादी जी।
रिश्तेदार। रिश्तेदार। एक हाथ ऐसे और दूसरा ऐसे रखकर। उदाहरण के लिए, तुम अपने रिश्तेदारों के घर जाओगे? रिश्तेदार।
चचेरा चचेरा। हाथ की आकृति इस तरह और होंठ के नीचे रखकर सामने की ओर लाते हुए। उदाहरण के तौर पर मुझे मेरे चचेरे भाई बहन बहुत पसंद है। चचेरा।
चाचा चाचा। हाथों की बनावट इस तरह। यह साइन क्यों? क्योंकि अंग्रेज़ी शब्द का अंकल का पहला अक्षर यू है तो यह साइन इस तरह। उदाहरण के तौर पर, मेरे चाचा मुझे रोज़ गिफ्ट देते हैं। चाचा।
चाची चाची, हाथों की बनावट इस तरह और लड़की के साइन के साथ चाची। उदाहरण के तौर पर, चाची बहुत अच्छा खाना बनाती है। चाची।
पड़ोसी। पड़ोसी। हाथों की बनावट इस तरह और फिर दाहिने हाथ घुमाते हुए। ऐसा क्यों? जैसे पड़ोसी आपके पास वाले या बगल वाले घर में रहते हैं या फिर आपकी बिल्डिंग के सामने वाले बिल्डिंग आपके पड़ोसी हैं, ठीक उसी तरह साइन भी है। उदाहरण के तौर पर, क्या तुम अपने पड़ोसी के साथ मिलजुल कर रहते हो? पड़ोसी।
वह लड़का। वह लड़का। जहाँ पर लड़का होगा, संकेत भी उसी दिशा में करेंगे। जगह के हिसाब से आपको संकेत करना होगा। यदि लड़का सामने नहीं है तो संकेत हम ऐसे करेंगे। उदाहरण, वह लड़का बहुत मेहनती है। वह लड़का, वह लड़की वह लड़की। लड़की जहाँ पर होगी, संकेत भी उसी दिशा में ही करेंगे। जगह के अनुसार हम संकेत को भी बदलेंगे। यदि लड़की सामने नहीं है तो संकेत ऐसे करेंगे। उदाहरण, वह लड़की बहुत स्वादिष्ट खाना बनाती है। वह लड़की।
खुद। खुद। ये उंगली इस तरह। क्या ये सिर्फ़ मेरे लिए है? नहीं, आपके लिए भी है। आप खुद, इसके लिए वो खुद, उसके लिए वो खुद। जगह के हिसाब से अलग साइन होगा। वो लड़की खुद, वो लड़का खुद। उदाहरण के लिए, ये तुमने खुद बनाया है? ये मैंने खुद लिखा है। खुद। मेरा।
मेरा। हाथ की बनावट इस तरह, मुट्ठी बंद, मेरा। क्या ये सिर्फ़ मेरे लिए है? नहीं, आपके लिए आपका, इसके लिए इसका, उसके लिए उसका। जगह के हिसाब से साइन बदलता रहेगा। उस लड़की का, इस लड़के का। उदाहरण के लिए, क्या ये मोबाइल तुम्हारा है? ये किताब मेरी है। मेरा।